Hello everyone, welcome to Roy Study. आज है 8 जुलाई 2021 और 8 जुलाई 2021 से जितने भी करंट अफेयर्स के क्वेश्चन बनेंगे उसका हम डिस्कस करेंगे और इससे जुड़े इंपॉर्टेंट फैक्ट बताएंगे। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें। और अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो पीडीएफ हमारे चैनल के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, तो आप वहां से जाकर पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, खादी प्राकृतिक पेंट के ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? खादी प्राकृतिक पेंट के ब्रांड एम्बेसडर नितिन गडकरी बने हैं। केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने खादी प्राकृतिक पेंट ब्रांड नाम के तहत गाय के गोबर से बने भारत के पहले और एकमात्र पेंट का वर्चुअली उद्घाटन किया है। इसके अलावा मंत्री ने देश भर में इसे बढ़ावा देने और युवा उद्यमियों को गाय के गोबर के पेंट के निर्माण के लिए प्रोत्साहित करने के लिए खुद को पेंट का ब्रांड एम्बेसडर घोषित किया है। खादी प्राकृतिक पेंट स्वचालित विनिर्माण संयुक्त कुमारप्पा राष्ट्रीय हस्तनिर्मित कागज संस्थान जयपुर के परिसर में स्थापित किया गया है, जो खादी और ग्रामोद्योग आयोग की एक इकाई है। तो इस क्वेश्चन से हमें इतनी जानकारी मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बॉलीवुड के किस अभिनेता का हाल ही में निधन हो गया है? दिलीप कुमार। मशहूर बॉलीवुड अभिनेता मोहम्मद यूसुफ खान, जिन्हें पेशेवर रूप से दिलीप कुमार के नाम से जाना जाता है, का 98 वर्ष की आयु में निधन हो गया है। उन्हें बॉलीवुड के ट्रेजिक किंग के रूप में जाना जाता था। उन्हें आखिरी बार 1998 की फिल्म किला में देखा गया था। वहीं 1954 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का फिल्म फेयर पुरस्कार जीतने वाले पहले अभिनेता थे और उन्होंने यह पुरस्कार कुल 8 बार जीता। उन्होंने और शाहरुख खान ने संयुक्त रूप से सबसे अधिक फिल्म फेयर ट्रॉफी का रिकॉर्ड बनाया है। यहाँ दिलीप कुमार का बात आया है तो दिलीप कुमार के बारे में मैं आपको बता दूं कि दिलीप कुमार का जन्म 11 दिसंबर 1922 को पेशेवर वर्तमान में पाकिस्तान के किस्सा खवानी बाजार इलाके में आयशा बेगम और लाला गुलाब सरवर खान के घर हुआ था। उन्होंने 1944 की ज्वार भाटा के साथ फिल्मों में शुरुआत किए और फिल्म और उसके काम ने ज़्यादा ध्यान आकर्षित नहीं किया। 1947 की फिल्म जुगनू के साथ, जिसमें नूरजहां ने भी अभिनय किया था, उन्होंने अपनी पहली बॉक्स ऑफिस फिल्म हिट हासिल की। 1949 में उन्होंने अंदाज में राज कपूर और नरगिस के साथ अभिनय किया और यह वह फिल्म थी जिसमें दिलीप कुमार को एक बड़ा स्टार बना दिया। दिलीप कुमार को एक भारतीय अभिनेता द्वारा सबसे अधिक पुरस्कार जीतने के लिए गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में सूचीबद्ध किया गया है। उन्हें भारत में प्रथम विधि अभिनेता के रूप में भी जाना जाता है। उन्हें वर्ष 1994 में दादा साहेब फाल्के पुरस्कार और 2015 में पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया था। तो इस क्वेश्चन से हमें इतनी जानकारी मिलती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, airline of the year award किस एयरलाइन ने जीता है? कोरियन एयरलाइन ने। कोरियन एयर को विमानन उद्योग में सबसे प्रतिष्ठित सम्मानों में से एक air transport world 2021 airline of the year के विजेता की घोषणा किया गया है। इस वर्ष का पुरस्कार कोरियन कोरियन एयर के लिए और भी अधिक सार्थक है, क्योंकि वैश्विक उद्योग कोविड नाइन्टीन के कारण हुए अभूतपूर्व संकट से पीड़ित कंपनी के उत्कृष्ट नेतृत्व उद्योग के अब तक के सबसे खराब संकट के दौरान परिचालन रूप से लाभदायक बने रहने की इसकी क्षमता, स्वास्थ्य सुरक्षा, ग्राहक सेवा उत्कृष्टता के लिए इतनी मजबूत प्रतिबद्धता और कर्मचारी के साथ इसके उल्लेखनीय संबंध के लिए सम्मानित किया गया है। एशियाना को शामिल करने और एक बड़ा अधिक वैश्विक प्रमुख वाहक बनाने के लिए परिवर्तनकारी रणनीति सौदे को भी नोट किया है। कोरियन एयर ने वैश्विक विमानन उद्योग में अपनी स्थिति को मजबूत करना जारी रखने की योजना बनाई है और एशियाना एयरलाइंस को सफलतापूर्वक प्राप्त करने और एकीकृत करने के बाद दुनिया की शीर्ष दस एयरलाइंसों में एक बनने का लक्ष्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईबीएम के अध्यक्ष पद से किसने इस्तीफा दे दिया है? जेम्स व्हाइटहर्स्ट ने। जेम्स व्हाइटहर्स्ट ने घोषणा की है कि वो आईबीएम के अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे रहे हैं। व्हाइटहर्स्ट के इस्तीफे को आईबीएम द्वारा घोषित कई प्रबंधन पहल में से एक के रूप में देखा जा रहा है। 53 वर्षीय व्हाइटहर्स्ट के बाहर निकलने से तकनीकी दिग्गज के शेयर 4.8 परसेंट गिरकर 139.83 डॉलर हो गए हैं, जो पाँच महीनों में सबसे अधिक है। व्हाइटहर्स्ट को पिछले साल आईबीएम का अध्यक्ष नियुक्त किया गया था। दशकों में यह पहली बार था कि निगम ने मुख्य कार्यकारी अधिकारी अर्थात सीईओ और अध्यक्ष के पद को विभाजित किया है। अच्छा, यहाँ आईबीएम का बात है तो आईबीएम के बारे में मैं आपको बता दूं कि आईबीएम के सीईओ अरविंद कृष्ण हैं आई और आईबीएम का अध्यक्ष मुख्यालय अरमोंक न्यूयॉर्क संयुक्त राज्य में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेटीएम ने लघु टिकट तत्काल ऋण प्रदान करने के लिए डैश लॉन्च किया है। पोस्टपेड मिनी। पेटीएम ने postpaid mini small ticket loan launch करने की घोषणा किया है, जो उपयोगकर्ताओं को आदित्य बिरला फाइनेंशियल लिमिटेड के साथ साझेदारी में टू हंड्रेड फिफ्टी रुपये से वन थाउजेंड रुपये तक के ऋण प्राप्त करने की सुविधा देगा और यह उत्पादन अपनी अभी खरीद बाद में भुगतान अर्थात बाई now पे लेटर सेवा का विस्तार है।
इस सेवा के साथ पेटीएम पोस्टपेड जीरो परसेंट ब्याज पर ऋण चुकाने के लिए वन मंथ के अवधि की पेशकश कर रहा है। कोई वार्षिक शुल्क या सक्रियता शुल्क नहीं है, केवल न्यूनतम सुविधा शुल्क है। पोस्टपेड मिनी के लॉन्च के साथ कंपनी पेटीएम पोस्टपेड के सिक्सटी थाउजेंड रुपये तक के तत्काल क्रेडिट के अलावा टू हंड्रेड फिफ्टी रुपये से वन थाउजेंड रुपये तक के ऋण प्रदान करेगी और यह उपयोगकर्ताओं को अपनी मासिक खर्चों का भुगतान करने में मदद कर सकता है, जिसमें मोबाइल और डॉक्यूमेंट्स टू होम अर्थात DTH recharge, gas cylinder booking, बिजली और पानी के बिल, पेटीएम मॉल पर खरीदारी और बहुत कुछ हाँ शामिल है। अच्छा, यहाँ पेटीएम का बात आया है तो पेटीएम के बारे में मैं आपको बता दूँ कि पेटीएम का मुख्यालय नोएडा उत्तर प्रदेश में स्थित है। पेटीएम के संस्थापक और सीईओ विजय शेखर शर्मा हैं और पेटीएम की स्थापना 2009 में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भीड़ भाड़ वाले नेविगेशन ऐप वेज की सीईओ कौन बनी है? नेहा पारिख। भारतीय अमेरिकी नेहा पारिख को वेज के सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया है, जो एक भीड़ भाड़ वाला जीपीएस नेविगेशन ऐप और टेक दिग्गज गूगल की सहायता कंपनी है। 41 वर्षीय नेहा ने नोआम वार्डिन की जगह ली है, जिन्होंने 12 साल तक इजरायली कंपनी का नेतृत्व करने के बाद नवंबर 2020 में सीईओ के रूप में पद छोड़ दिया था। वहीं वेज ऐप 56 अलग अलग भाषाओं में दिशा निर्देश दे सकता है और इस ऐप की स्थापना 2008 में इजराइल में हुई थी। इसे 2013 में गूगल द्वारा लगभग 1.1 बिलियन अमेरिकी डॉलर अर्थात 110 करोड़ रुपए में अधिग्रहित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुपरमैन के निर्देशक जिनका हाल ही में निधन हो गया है वे कौन थे? Richard Donner. Superman film, Lethal Weapon film श्रृंखला और द गोनीज के निर्देशक के लिए जाने जाने वाले मशहूर फिल्म निर्माता रिचर्ड डोनर का निधन हो गया है। 91 वर्षीय फिल्म निर्माता मुख्यधारा के cinema super hero film horror flick the body cop romance के इतिहास में कुछ सबसे लोकप्रिय शैलियों में सबसे आगे थे। लीजेंड को 1976 की पंथ classic horror film the Omen के साथ अपना पहला बड़ा निर्देशक मिला, जिसमें उद्योग में उनके पैर जमाने में मदद की और उनकी अलग प्रमुख स्टूडियो फिल्म सुपरमैन मूल भी का मार्ग प्रशस्त किया।
जिसमें मेल गिब्सन और डैनी ग्लोवर अभिनीत गुनीज और सभी लेथल वेपन मूवी सीरीज सहित अन्य फिल्मों के लिए मार्ग प्रशस्त किया। विश्व चॉकलेट डे अर्थात वर्ल्ड चॉकलेट डे कब मनाया जाता है? वर्ल्ड चॉकलेट डे 7 जुलाई को मनाया जाता है। विश्व चॉकलेट दिवस या अंतर्राष्ट्रीय चॉकलेट दिवस हर साल 7 जुलाई को मनाया जाता है। यह दिन हमारे जीवन में चॉकलेट के अस्तित्व का जश्न मनाने के लिए मनाया जाता है। इसे चॉकलेट खाकर और अपने के साथ बांटकर मनाया जाता है। यह दिन चॉकलेट का वार्षिक वैश्विक उत्सव है, जो लोगों को अपराध मुक्त हो इसमें शामिल होने अनुमति देता है। इस दिन दुनिया भर के चॉकलेट प्रेमी बिना किसी अपराध बोध के विभिन्न प्रकार के चॉकलेट खाने का आनंद लेते हैं या केक, पेस्ट्री, पॉपी और गुई ब्राउनी, हॉट चॉकलेट या चॉकलेट मूस जैसे कई व्यंजन बनाते हैं। अंतर्राष्ट्रीय चॉकलेट दिवस का इतिहास के बारे में मैं कुछ बता दूं कि विश्व चॉकलेट दिवस पहली बार 2009 में मनाया गया था। हालांकि कि कुछ का यह भी मानना है कि लोगों ने 7 जुलाई को अंतर्राष्ट्रीय चॉकलेट दिवस के रूप में मनाना इसलिए शुरू किया है कि यह वह दिन था जब चॉकलेट को पहली बार 1550 में यूरोप में पेश किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोदी सरकार ने कौन सा नया मंत्रालय बनाया है? सहकारिता मंत्रालय। सरकार ने भारतीय सहकारिता आंदोलन को बढ़ावा देने और स्वदेशी उद्योगों को बढ़ावा देने के लिए एक सहकारिता मंत्रालय अर्थात मिनिस्ट्री ऑफ कॉरपोरेशन बनाया है। केंद्रीय मंत्रिमंडल में फेरबदल होने के बाद भारत के पहले सहकारिता मंत्री को भी शपथ दिलाई जाएगी और नए मंत्री राष्ट्र भवन के दरबार हॉल में पद की शपथ लेंगे। और नया सहकारिता मंत्रालय सरकार से समृद्धि के विजन को साकार करने के लिए काम करेगा और देश में सहकारिता आंदोलन को बढ़ावा देने के लिए एक अलग प्रशासनिक, कानूनी और नीतिगत ढांचा प्रदान करेगा। और यह विकास सहकारिता को सचेत जन आंदोलन में के रूप में गहरा करने में मदद करेगा, जिसका लाभ जमीनी स्तर तक जाएगा। मंत्रालय को सहकारिता समितियों के लिए व्यवसाय करने में आसानी के लिए प्रतिक्रियाओं को सुव्यवस्थित करने के लिए अनिवार्य किया जाएगा और अंततः बहु राज्य सहकारी समितियों को व्यापक और मजबूती करने का लक्ष्य रखा जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का दूसरा सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम किस राज्य में बनने जा रहा है? जयपुर। भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड बीसीसीआई ने राजस्थान क्रिकेट एसोसिएशन आरसीए को हंड्रेड करोड़ रुपए का वित्तीय अनुदान जारी किया है, जिसका उपयोग भारत का दूसरा सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम बनाने के लिए किया जाएगा। और यह सुविधा अहमदाबाद में हाल ही में उद्घाटन किए गए नरेंद्र मोदी स्टेडियम के बाद दूसरे स्थान पर होगी, जो जयपुर में बनने जा रहा है। नए स्टेडियम का निर्माण शुरू होने के 24 से 30 महीनों के भीतर पूरा होने की संभावना है। वह भारत के दूसरे सबसे बड़े क्रिकेट स्टेडियम के निर्माण पर 290 करोड़ रुपए की राशि खर्च होने का अनुमान लगाया है और यह राशि ऋण बैंक से 100 करोड़ रुपए, बीसीसीआई अनुदान से 100 करोड़ रुपए और आरसीएस फंड, बक्से सीटों और प्रायोजन की बिक्री से 90 करोड़ रुपए प्राप्त की जाएगी। प्रस्तावित स्टेडियम में दर्शकों की, की क्षमता पचहत्तर हज़ार होगी। तो इस क्वेश्चन से हमें इतनी जानकारी मिलती है। Thanks for watching.